बिहार में सरकार तो बदल गई मगर मुखिया वही रहे अता सराब बंदी के जो स्थिती है वह अभी उसी प्रकार नजरा रही है इसी करम में उतपाद पूलिस के द्वारा जमुई में एक अतालेस लीटर सराब के साथ एक अभ्युक्त को आज गिरफतार किया गया वहीं दो फरार हो गए बताया जा रहा है कि गृटी से सराब गोले कर लखिस राय जाया जा रहा था जहां गुप्त सोचना मिलने पर तुरित कारवाई करते हुए उतपाद विभाग के अधिकारियों के द्वारा उनकी गिरफतारी सुनिश्चित की गई है आईए सुनते हैं इस पूरे मामले में क्या कुछ कह रहा है अधिकारी अपना जमुई के लिए हेमंत राज के इस खास रिपोर्ट में सुबह में दारू की पेटी पकड़ाई है साथ ब्लेक क्लर का कोई गाड़ी है चेवरलेट क्या मामला है सरकुरा बताई यह सुबह घस्ति दल निकली भी थी घस्ति दल को यसी ही पता चला कि ऐसे से इन्फोर्मेशन एक गुष सूचना मिला था हमारे गस्ति दल उसका पीछा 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 कचरी चोग पड़ाया किस पटी रूड में जहां मुर्गा उड़का बिखता है उसके बगल में गली गई गई थी उसमें गाड़ी खुषा दिया तो हम लोग उसको पकड़े जब तक हमारी गाड़ी रुकी तब तक उसमें से लोग भाग गया गाड़ी का लॉक कर दिया कितने अभ्यूद पकड़ाया है उसका नाम है निरंजन कुमार उसके फातक नाम किस्नंदन सींग थाना पिपरहिया जिला लखिस राय का रहने वाला और उसमें रॉयल प्लेयर प्रीमियम ग्रेन विस्की है एक तालीस क्याइट 250 लिटर दोनों मिला वह था बड़ा था 750 एमिल आ 375 एमिल दोनों था फिर लॉक को हम लोग तोरवाड वा के फिर मिस्तिरी बलाएं और लेके लोग तोरगे ले गए और जो भागा था उसको हम लोग बहुत दूर करो कि डेढ़ फिलू मिटर हमारा सिपाई दोर क वह पानी में चुट ऊधार चीपगा पानी में गिर गया था वह पकड़ गाएं इंडर लोला कि एक उत्ऴ पकड़ा अधिया कि यह साथ सद इसंदिया राकिर पगणा कि उसी की पिचले में घुसा है मुनाइं पीछा तो कर रहा थे मसोरी चौक से कहां से आरा सह से वह व्रक्ष्राजा रहा था जमु में उसको धार्द होजा गया है ना गुफ सुचना क्या रहा है अपना परिश्य बता विए शंजीव कुआ ठाकूर एक साई सूटेर जमु है अब लोग अधाई